हो चुका आगाज रण का युग बदलने की तैयारी, जीत उसी की होगी जिसका संघर्ष अभी भी है जारी। तो फ्रेंड्स, आपके जो भी लक्ष्य हैं उस लक्ष्य के प्रति आपको डेडिकेशन के साथ, यानी आपको निरंतरता के साथ लगे रहना है, डटे रहना है, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम बात करने वाले हैं bigha के बारे में संपूर्ण जानकारी, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। जैसा कि बहुत सारे फ्रेंड्स ने कमेंट किया था कि सर बीघे के बारे में पूरा एक सेपरेट वीडियो लाइए और उसमें पूरी डिटेल से बता दीजिए ताकि हमें कोई कन्फ्यूजन ना रहे। तो इसी को ध्यान में रखते हुए ये वीडियो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर वीडियो पसंद आए, थोड़ा से भी आपको इस वीडियो से जानकारी मिले तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है तो डिसलाइक कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा भी इससे बेनिफिट मिले तो लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों तक शेयर करिएगा। यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। खेतों से संबंधित, क्षेत्रफल से संबंधित, खेतों की रजिस्ट्री से संबंधित, दाखिल खारिज से संबंधित, यानी कोई भी ऐसा बंटवारा से संबंधित, भाइयों का बंटवारा है तो उसमें कैसे करें, इसमें हमने बहुत सारे वीडियो आपको प्रोवाइड कर रखे हैं। आप PLAYLIST में जाके देख लीजिएगा। अगर कोई आपके प्रश्न है जिसे आप जानना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम आपको पूरी जानकारी देंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, सिर्फ एक लाइक। अगर ये भी आप नहीं दे पा रहे हो तो कोई बात नहीं, चलते हैं आगे की ओर। जैसा कि पीछे अगर वीडियो की बात करूँ तो वर्गाकार खेत का क्षेत्रफल बिस्वा, hectare, एकड़, मीटर, डिसमिल में कैसे बदले, इस पर हमने वीडियो बना रखा है। त्रिभुजाकार खेत है तो उसका लाठा या गट्ठे के माध्यम से अपने खेतों का क्षेत्रफल कैसे निकालें, इस पर हमने बहुत सारे वीडियो प्रोवाइड कर रखे हैं। त्रिभुजाकार खेत है उसका बंटवारा कैसे करना है, ये बहुत ही शानदार ट्रिक के माध्यम से बता रखा है, इसको आप जरूर देखिएगा। तो देखिए, यहाँ हम बात कर रहे हैं bigha के बारे में संपूर्ण जानकारी। देखिए, bigha एक प्रकार का खेतों का क्षेत्रफल बताता है, जो कि बीघे की अगर हम बात करें तो ये एक लोकल वैल्यू होती है, एक गांव की बोलचाल भाषा में इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, क्योंकि इसका डाटा जो कि गवर्नमेंट की अगर बात करें, सरकारी दस्तावेज में bigha की वैल्यू अब यूज नहीं की जाती है, उसकी जगह hectare का इस्तेमाल किया जाता है। Hectare एक ऐसा यूनिट है जो कि हर एक डॉक्यूमेंट्स में, आपके कागज़ में, खतौनी में आपका जो कोई भी ज़मीन या प्रॉपर्टी आप खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं तो जो भी क्षेत्रफल पूछा जाता है वो आपको पूछा जाता है hectare में, ठीक है। तो लेकिन लोकल वैल्यू bigha है तो ये बीघे के बारे में भी जानना चाहिए, क्योंकि लोग अपने खेतों का जो खरीदना और बेचना होता है वो बीघे में बात करते हैं, जबकि खाते में या खतौनी में डाटा hectare में होता है। लेकिन लोगों को जो समझ में आता है, गांव की भाषा की बात करें तो बीघी bigha वैल्यू जो है आसानी से समझ में आती है। तो यहाँ पे हम आपको पूरी जानकारी देंगे bigha के बारे में। तो अगर बात करें तो bigha भी अलग-अलग स्टेट के लिए अलग-अलग होता है। जैसे अगर मैं बात करूं उत्तर प्रदेश का वैल्यू अलग होती है बीघे की, वहीं मध्य प्रदेश जो कि उत्तर प्रदेश के पड़ोसी राज्य है उसका अलग होता है। ऐसे कई राज्य हैं जहां की bigha की वैल्यू लोकल वहां की इस्तेमाल होती है जो कि अलग होती है।
वहीं पंजाब की बात करें, राजस्थान की बात करें तो ये सब अलग अलग डाटा यूज किया जाता है। तो आप जहां से भी वीडियो देख रहे हैं, अगर अपने स्टेट का जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। और हम बहुत सारे वीडियो प्रोवाइड कर रुके हैं, कर चुके हैं, जैसे कि राजस्थान के बारे में और अन्य स्टेटों के बारे में भी बता रखा हूं। तो आपको एक PLAYLIST मिल जाएगी जिसमें आप आ, कुछ राज्यों का मैंने जैसे पश्चिम बंगाल, हरियाणा, राजस्थान, पंजाब जैसे राज्यों के लिए मैंने वीडियो बना रखा है, उसको आप जाके देख लीजिएगा। तो यहाँ पे हम बात करने हैं bigha के बारे में, ठीक है। अब देखिए bigha जो होता है और ये पक्का bigha होता है, कच्चा bigha होता है। पक्का bigha की बात करूँ तो पक्के बीघे की वैल्यू जो होती है कच्चे बीघे से ज़्यादा होती है, ठीक है। अब एक पक्का bigha में आपका तीन कच्चा bigha होता है। अब कच्चा bigha कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है ये भी आप प्रश्न कर सकते हो, आपके दिमाग में आ रहा होगा ये कच्चा bigha कहाँ यूज होता है। तो मैं अगर बात करूँ पश्चिमी उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो जहाँ पे आपका अलीगढ़ हो गया, साथ ही साथ आपका बिजनौर हो गया, मेरठ हो गया, इस एरिया में हरियाणा से सटे हुए जो राज्य हैं, ज़िले हैं, वहाँ पे आपका कच्चा bigha इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। और एक पक्का bigha जो होता है उसमें तीन कच्चा bigha होता है। कितना होता है? तीन कच्चा bigha हो होता है, इसको आपको याद रखना है। और एक पक्का bigha जो होता है ये एक जो कि बीस बिस्वा के बराबर होता है, ठीक है। अब बिस्वा क्या होता है, बहुत से फ्रेंड्स कमेंट कर रहे होंगे, सोच रहे होंगे कि बिस्वा क्या होता है। तो बिस्वा के बारे में भी मैंने वीडियो बना रखा है, आप जाके PLAYLIST में चेक कर लीजिएगा। अगर आपका कमेंट आएगा तो मैं इस पर भी वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। अब देखिए एक पक्का bigha जो होता है ये डाटा आपको याद करना है, ज्यों का तो याद कर लीजिए, कन्वर्ट करके आप एक दूसरे से बदल भी सकते हैं, ये मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, लेकिन आपको याद कर लेना है, ठीक है। एक पक्का bigha आपका तीन हज़ार पच्चीस वर्ग गज के बराबर होता है, ठीक है, तीन हज़ार पच्चीस वर्ग गज के बराबर होता है। वहीं वर्ग मीटर की बात करें तो पच्चीस सौ उनतीस वर्ग मीटर होता है, ठीक है। अब देखिए एक्यूरेट डाटा अगर हम बात करें तो इसका जो एक्यूरेट आता है वो आता है आपका पच्चीस सौ उनतीस दशमलव अट्ठाईस। तो यहाँ पे दशमलव के वैल्यू को आप यूज नहीं करते हैं मैक्सिमम। अगर एक्यूरेट डाटा निकालना है तो आपका ये वैल्यू होगा, अदरवाइज इससे भी आपका काम चल जाएगा, ठीक है। और वहीं अगर पक्का bigha की बात करता हूं तो ये आपका सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट के बराबर होता है, ठीक है। अब इसको बदलना अगर आपको है तो बदल भी सकते हैं आसानी से। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पे कि एक गज में आपका कितना होता है फुट, आपको पता होगा, अगर लगातार आप वीडियो देख रहे हैं तो आपको ये पता होगा कि एक, एक वर्ग गज में कितना वर्ग फुट होगा। तो देखिए एक गज में आपका तीन फुट होता है। कितना होता है? एक गज में आपका तीन फुट होता है, ठीक है फ्रेंड्स।
तीन फुट होता है। वहीं वर्ग गज की बात करते हैं तो इधर भी वर्ग करेंगे तो इधर भी वर्ग करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक वर्ग गज बराबर आपका नौ वर्ग फुट, ठीक। तो जब आपका एक एक पक्का bigha जो आपका तीन हज़ार पच्चीस वर्ग गज के बराबर है तो इस वर्ग गज की जगह आप नौ से गुणा कर देंगे तो वर्ग फुट में चेंज हो जाएगा। तो 3025 में जब आप 9 का गुणा करेंगे तो ये आपका वर्ग फुट पे आएगा, जो कि वैल्यू आएगी सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट एक पक्के बीघे की, ठीक है। वर्ग मीटर में भी आप चेंज कर सकते हैं आसानी से। देखिए वर्ग मीटर में चेंज करना है तो कैसे कर सकते हैं, इसको थोड़ा आप समझ लीजिए, ठीक है, समझ लीजिए और इसको याद भी कर लीजिए। जो डाटा मैं बता रहा हूँ ये कॉपी में आप लिख लेंगे, याद कर लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। देखिए अब एक वर्ग मीटर बराबर आपका लिख सकते हैं आप दस दशमलव सात छः उनतालीस वर्ग फुट होता है। एक वर्ग मीटर में आपका आपका कितना होता है, दस दशमलव छिहत्तर उनतालीस। तो सिंपली जो वैल्यू है सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट है, इसमें आप जब दस दशमलव सात छः से आप भाग करेंगे थ्री नाइन से, ठीक है, दस दशमलव छिहत्तर उनतालीस से जब भाग करेंगे तो आपका ये वैल्यू निकल के आएगा पच्चीस सौ उनतीस दशमलव अट्ठाईस वर्ग मीटर। वही आपका यहाँ पे डाटा अट्ठाईस जो कि यूज किया जाता है, ठीक। ये बात आपको समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं, थोड़ा सा और आगे आपको बताते हैं। अब देखिए जरीब की बात करते हैं, ठीक है। अब एक पक्का bigha जो होता है एक वर्ग जरीब के बराबर होता है। अब ये जरीब क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा आपको मैं बेसिक बताऊंगा, ठीक है। अब एक जरीब जो होती है, एक जरीब एक प्रकार की चैन होती है। क्या होती है ये? एक चैन होती है जो कि सौ कड़ी इसमें लगी होती है और एक छल्ले के साथ ये जुड़ी रहती है। जिस पे जरीब के बारे में मैं बताऊं तो जरीब के बारे में मैं अलग से भी वीडियो बना चुका हूं। अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो जाके PLAYLIST में आपको मिल जाएगा, वहां से आप चेक कर लीजिएगा। ऊपर आई बटन पे भी दे दूंगा, वहां से देख लीजिएगा। तो देखिए जरीब भी तीन प्रकार की होती है। एक होती है शाहजहानवी जरीब, एक होती है मीटर जरीब, एक होती है आपका गुंटर्स जरीब। जो शाहजहानवी जरीब होती है, जो कि शाह अगर बात करें तो शाहजहानवी जरीब जो होती है इसमें आपका वैल्यू जो होती है वो पचपन गज की होती है। कितना होती है? पचपन गज की और एक सौ पैंसठ फीट की होती है, ठीक है। यानी एक जरीब जो होती है पक, जो पक्का bigha के लिए नापने काम आती है। अगर बात करें एक कोई खेत है, ठीक है, ये खेत है। अब इस खेत में एक जरीब यहाँ से लंबाई नाप ली गई और यहाँ से आपका एक जरीब नाप लिया गया, तो ये टोटल आपका एक पक्का bigha आपका हो जाएगा, ठीक है, ये खेत हो जाएगा। और इसकी लंबाई कितनी होती है? पचपन गज। अब पचपन गज लंबाई होती है और पचपन गज इसकी चौड़ाई, यानी पचपन गुणित पचपन, तो आपका एक गज यानी यार्ड, ये आपका एक पक्का बीघा हो जाएगा। वही गज अगर पचपन की बात करें, फुट में अगर चेंज करें तो एक गज में आपका तीन फुट होता है, तो पचपन में तीन का गुणा करेंगे तो एक सौ पैंसठ फुट आ जाएगा, ठीक है। यानी आप इसी जरीब को आप कह सकते हो कि इसको चाहे आप गज में यूज करो, अगर गज में यूज करना है तो आपको कितना यूज करना है, पचपन गज जो कि इसकी लंबाई होती है बदलना है। अगर इसको फुट में आपको यूज करना है तो एक सौ पैंसठ फुट की होती है आपकी यही जरीब, यानी शाहजहानवी जरीब। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब इसको हम बदल लेते हैं एकड़ में। अब देखिए एकड़ में बदलने के लिए आपको डाटा पता होना चाहिए। अब इसके लिए अगर हम बात करें तो एक एकड़ आपका, एक एकड़ इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। एक एकड़ में आपका एक दशमलव छः बीघा होता है, ठीक है। यानी एक एकड़ में आपका एक दशमलव छः बीघा होता है। तो सिंपली अगर एक बीघा की वैल्यू आप निकालना चाहोगे तो इसका एक दशमलव छः का इसमें भाग करना पड़ेगा, यानी एक में एक दशमलव आप छः का जैसे भाग करेंगे ये आपका आएगा, कितना आएगा, ये आएगा जीरो दशमलव छः सौ पच्चीस एकड़। यानी एक बीघा की वैल्यू एकड़ की बात करें तो आपको समझ में आ गया होगा, यानी एक बीघा की वैल्यू आपको एकड़ में जीरो दशमलव छः सौ पच्चीस एकड़ आप इसको कह सकते हैं, ठीक। अब सिंपली आपको hectare में चेंज करना है बीघे को, तो देखिए एक hectare बराबर, एक hectare बराबर आपका तीन दशमलव पंचानवे बीघा होता है, ठीक है। अब एक बीघा की वैल्यू आप यहाँ से निकालोगे तो सिंपली इसमें भी एक में तीन दशमलव पंचानवे का भाग करना पड़ेगा, यानी तीन दशमलव पंचानवे को जब आप इसको भाग कर देंगे तो ये वैल्यू किस में चेंज हो जाएगी, आपको hectare में चेंज हो जाएगी। यानी जो वैल्यू आएगी इसकी वैल्यू कितनी आएगी, देखिएगा यहाँ से आपको पता चलेगा कि एक hectare में आप, एक बीघा में आपका जीरो दशमलव दो सौ तिरपन hectare आएगा दशमलव की वैल्यू, ठीक है। यानी एक बीघा में आपका जीरो दशमलव तिरपन hectare आप कह सकते हो। और एक hectare में कितना बीघा मैंने बताया, तीन दशमलव पंचानवे बीघा। एक एकड़ में कितना बीघा, एक दशमलव छः बीघा, ठीक है। कोई पूछे आपसे एक एकड़ ज़मीन है तो कितना बीघा होगा, तो आपको बता देना है एक दशमलव छः बीघा। अगर कोई व्यक्ति आपसे कहे कि एक hectare ज़मीन है ये कितना बीघा होगा, तो आपको बता देना है तीन दशमलव पंचानवे। और ये डाटा जो मैं बता रहा हूँ उत्तर प्रदेश के हिसाब से बता रहा हूँ, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए, अब वही एक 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 बीघा जो आपका पाँच कनाल के बराबर होता है। अब कनाल कहाँ यूज होता है, पंजाब राज्य में यूज होता है। एक बीघा आपका पाँच कनाल के बराबर होता है, वहीं एक कनाल आपका बीस मारला के बराबर होता है, ठीक है। तो यानी बीस पंचे सौ, एक बीघा में आपका सौ मारला हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, दोस्तों तक शेयर करिएगा। वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।